नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तो भाई नई वीडियो लेके मैं हाजिर हो चुका हूँ। आज की वीडियो में जो आपको गाड़ी दिखा रहा हूँ, ये गाड़ी चाइना की मिलिट्री के पास है भाई। उनको ये गाड़ी बीजे जो कंपनी है उन्होंने बना के दी है। बुलेट प्रूफ गाड़ी है, फोर बाई फोर है। आज ही इसका आउटलुक हम देखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, वो भी एंड में जाके। तो अब स्टार्ट करते हैं जी इस गाड़ी के साथ। तो मैं आपको बता दूं कि इंडिया मिलिट्री के पास जो है वो है जी अपनी अभी तक जो है चल रही है वो है जिप्सी। जिप्सी को अभी उन्होंने साइड में कर दिया है। अब जो नई गाड़ी वो उनके पास आ रही थी वो थी टाटा सफारी। लेकिन टाटा सफारी में भी उनको बहुत सी दिक्कतें जो है वो देखने को मिली, जैसे कि जब हाई एल्टीट्यूड पे टाटा सफारी जाती है तो वहाँ पे टेम्परेचर जो है वो माइनस ट्वेंटी थर्टी डिग्री तक जब जाता है तो उसका जो डीजल है वो वहाँ पे जम जाता है। हालांकि उसमें बहुत से लिक्विड वगैरह डालते हैं, एंटी फ्रीज वगैरह, लेकिन वो काम में नहीं आते। इस काम में जिप्सी सबसे अच्छी थी। एक तो वो सबसे ज़्यादा लाइट वेट थी, ऊपर से उसका इंजन अच्छा था और पेट्रोल इंजन थी। तो पेट्रोल का जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो डीजल से बहुत ज़्यादा ऑलमोस्ट दुगना होता है। माइनस सिक्सटी डिग्री प्लस जाके जो है वो पेट्रोल वगैरह वो जमना स्टार्ट कर देता है। इस गाड़ी की बात करें तो ये एक रगेड गाड़ी लग रही है, बहुत अच्छी देखने में लग रही है। ऐसी ही गाड़ी हमारे जो ऑटो मैन्युफैक्चरिंग है उनको बनानी चाहिए इंडियन मिलिट्री के लिए। तो स्टार्ट करते हैं जी इसके फ्रंट से। तो नो डाउट भाई फ्रंट से बहुत अच्छी दिख रही है गाड़ी, मुझे तो बहुत पसंद आई है। मैं स्पेशली पर्सनली चाहता हूँ कि ऐसी ही गाड़ी हमारी इंडियन आर्मी के पास भी होनी चाहिए, क्योंकि ऐसी टफ गाड़ी एक टफ आर्मी के पास हो तो बात ही बन जाए। चाइनीज़ के पास ये देने का कोई मतलब नहीं बनता, उन्होंने तो डंडे खाने हैं। जैसे गलवान वैली में हमारे बंदों ने इतना पीटा उनको, वहाँ पे सिख रेजिमेंट थी उन्होंने पीटा, पहले बिहार रेजिमेंट वालों से जूते खा चुके हैं। तो उनके पास ऐसी गाड़ी होने का कोई मतलब नहीं बनता भाई। ऐसी गाड़ी तो सिर्फ इंडियन आर्मी के पास होनी चाहिए, क्योंकि जैसी टफ आर्मी है वैसी टफ आर्मी गाड़ी भी होनी चाहिए। सॉरी थोड़ा फंबल ले रहा हूँ यहाँ पे। लेकिन अगर गाड़ी की बात करूँ यार, पर्सनली मुझे बहुत लगी है। फोर डोर आ रही है, आसानी से इसमें चार से पांच बंदे बड़े आराम से अपने आर्म और अपने गन्स के साथ इसमें बैठ सकते हैं। ऊपर से बुलेट प्रूफ पूरी बॉडी है, बुलेट प्रूफ। हालांकि इसकी कांच मुझे बुलेट प्रूफ नहीं लगती। अगर इंजन की बात करूँ तो ये डेफिनेटली एक पेट्रोल इंजन है। ये कम से कम चौदह से पंद्रह सौ सीसी का इंजन होगा, काफ़ी होता है इतना इंजन अगर पेट्रोल में है। अगर टर्बो पेट्रोल है तो और भी अच्छा है। फ्रंट से इसका जो offroading बम्पर है वो और भी अच्छा लगता है। फोर बाई फोर की बैजिंग इसमें आ जाएगी। और इसके अलावा भाई ये देखो कैसे खुलती है इसकी जो बैक रियर में टायर, स्पेयर टायर दिया गया है वो अच्छा है, क्योंकि इसके नीचे एक छोटी सी डिग्गी लगी हुई है। इस डिग्गी के बीच में अपना जो भी उन्होंने विस्फोटक सामान वगैरह रखना है, गन्स वगैरह रखनी है, या कोई भी सामान रखना है वो इसमें रख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात इसका जो इंटीरियर है वो भी बहुत ही कैपेबल है। इसके साथ आपको शावल वगैरह मिलती है, अगर खड्डे वगैरह। ये देखो ये ऐसा जीप में आता था पहले, जो महिंद्रा की जीपें आती थी उसमें ऐसा हुड को कनेक्ट करने वाला रखते थे। इसमें जो टायर आ रहे हैं ये स्पेसिफिकली अठारह इंच के टायर है, बहुत बड़े टायर है। इंटीरियर देखने में अच्छा लगता है। मैनुअल गाड़ी आपको मिलने वाली है, फोर बाई फोर मिलने वाली है। जैसे मैंने कहा बुलेट प्रूफ विंडोज़ मिलेंगी इसकी। हालांकि बुलेट प्रूफ छत तो मुझे नहीं लगी, रूफ कैरियर जरूर लगा है उसमें। लेदर सीट्स मिल रही हैं।
ए सी मिल रहा है गाड़ी में, सबसे बड़ी बात। हालांकि मिलिट्री के बाद जितनी भी गाड़ियाँ होती हैं उसमें बहुत कम ए सी देखने को मिलता है। इसमें टच स्क्रीन लगा हुआ है। टच स्क्रीन से ऐसा है कि अब जैसे इंडियन आर्मी ड्रोन्स वगैरह यूज़ कर रही है तो ड्रोन का सीधा कनेक्शन जो है वो टच स्क्रीन के साथ कर सकते हैं। उससे क्या होगा, उससे उसकी पूरी फुटेज जो एरिया की है उनको गाड़ी के अंदर बैठ के ही दिखाई दे सकती है, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा उनके लिए। एक अच्छा क्लस्टर मिल रहा है यहाँ पे, स्पीडोमीटर दिख रहा है, आर पी एम वगैरह मिल रहे हैं, जैसे मैंने कहा था टच स्क्रीन मिल रहा है, इसमें रेडियो वगैरह सारा कुछ चल रहा है। हालांकि इसका जो मिलिट्री के लिए जब बनाई जाएगी तो उसमें से ये कुछ कुछ फीचर्स जो है वो निकाल दिए जाएंगे, क्योंकि इनकी फ्रीक्वेंसी कैच कर सकते हैं टेररिस्ट वगैरह। तो गाड़ी की बात करूँ तो गाड़ी की हेडलाइट्स देखो यार, कितनी अच्छी हेडलाइट्स लग रखी है। यहाँ पे फॉग लैंप्स भी लग सकती है क्योंकि offroading बम्पर लगा हुआ है इसमें। रियर साइड में भी बहुत अच्छी लग रही है गाड़ी। ये देखो, ये ये तो मिलिट्री की निशानी है, बहुत अच्छी गाड़ी लगी। अगर आपको ये गाड़ी पसंद आ रही है और आप चाहते हो कि ऐसी ही गाड़ी इंडियन आर्मी के पास हो तो ये इस वीडियो को लाइक और channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। गाड़ी अच्छी लगी मुझे, डेफिनेटली बहुत अच्छी लगी। और जितने भी इंडिया में ऑटोमोबाइल मेकर हैं उनको सोचना चाहिए कि ऐसी ही गाड़ी इंडिया के लिए बनाएं, एक लाइट वेट चैसी हो लेकिन बुलेट प्रूफ चैसी हो, ऐसा मटेरियल उनको यूज़ करना चाहिए। और बढ़िया सा पेट्रोल इंजन इनको देना चाहिए, टर्बो पेट्रोल बनाना चाहिए, four by four with differential locks. जितनी भी जितनी भी टेक्नोलॉजी अब आ चुकी है ऑटोमोटिव में, सारी की सारी टेक्नोलॉजी उन गाड़ियों में डालनी चाहिए ताकि इंडियन आर्मी के लिए कोई भी दिक्कत ना हो किसी तरह की, ना उनका पेट्रोल जमे, ना डीजल जमे, ना उनको कोई गोली छू पाए। और जितना भी सामान रख सकते हैं उतना कैरियर उनके साथ होना चाहिए। तो वो सारी चीज़ें होनी चाहिए, अच्छी लाइट्स होनी चाहिए ताकि विजिबिलिटी बहुत अच्छी बनी रहे गाड़ी के साथ, कंफर्टेबल गाड़ी होनी चाहिए ताकि जब वो अपने घर आएँ इस गाड़ी में या कहीं भी जाएँ तो इसमें थोड़ा ए सी वगैरह हो तो वो थोड़ा चिल कर सके उसमें। ज़रूरी नहीं कि उनको तपतपाते गाड़ियों में ही रखना है। हालांकि अब अब तक ऐसे ही रहे हैं वो, उनको वैसे कोई दिक्कत भी नहीं है। ये तो मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है। चलो, ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद भाई। आप सब मेरी फ्रस्ट्रेशन समझ सकते हैं क्योंकि we all love our army. अगर आप भी इंडियन आर्मी से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक और channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, ऐसी वीडियो आपके लिए एक नई वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।